हेलो गाइस, मैं वेदांत आपके अपने चैनल नो your banks में आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके साथ बैंक ऑफ महाराष्ट्र को लेकर बात करने वाला हूँ कि यह कैसा बैंक है और क्या आपको इस बैंक में अकाउंट ओपन करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए। मेरे काफ़ी सारे व्यूअर्स हैं, उनकी रिक्वेस्ट के ऊपर इस वीडियो को मैं शूट कर रहा हूँ गाइस। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अगर आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो कमेंट करना ना भूलें। बैंक ऑफ महाराष्ट्र आज के समय में जब मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ प्रेजेंट टाइम तक, तो गाइस ये गवर्नमेंट सेक्टर बैंक, इस बैंक की ब्रांच एंड एटीएम नेटवर्क इतना बड़ा नहीं है कि आपको हर जगह सर्विस दे पाएँ। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में आप घर बैठे ही ऑनलाइन अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करवाने के बाद बाई पोस्ट आपको एटीएम कार्ड मतलब कि debit card guys and cheque book आपको बाई पोस्ट आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पर सेंड कर दी जाएगी। साथ ही साथ अभी बीच में थोड़ा सा एक चेंज और किया था महाराष्ट्र बैंक ने। कई बार क्या होता है, आपका जो एटीएम कार्ड डेबिट कार्ड है ये ब्रांच में ही पहुंचता है, तो आप फिर ब्रांच से जाकर कलेक्ट कर लें। गवर्नमेंट सेक्टर बैंक होने के कारण गाइस कम अमाउंट अकाउंट में मेंटेन करके आप काफ़ी सारी सुविधाएं आपको इस बैंक में मिलेंगी। गाइस बैंक ऑफ महाराष्ट्र में कितने रुपए से आपका अकाउंट मेंटेन होगा, साथ ही साथ आपको उस अकाउंट में कितने रुपए मेंटेन करने होंगे, यह पूरा आपकी लोकेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी लोकेशन अर्बन है, सेमी अर्बन है या रूरल है, किस लोकेशन में आप अपना अकाउंट ओपन करवा रहे हैं। सपोज मान लीजिए कि आप मेट्रो सिटी में आपका अकाउंट ओपन करवाते हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र में, तो मेट्रो सिटी में अलग चार्जेस से आपका अकाउंट ओपन होगा गाइस। इंटरनेट बैंकिंग के लिए आपको ब्रांच में जाकर ही रिक्वेस्ट देनी होगी। अभी तक ऑनलाइन रिक्वेस्ट करने का इंटरनेट बैंकिंग को लेकर कुछ भी तरीका बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने नहीं लाया हुआ है गाइस। अगर कुछ आता है तो उसको लेकर भी मैं वीडियो बनाकर आपको अपडेट कर दूंगा। गाइस बैंक ऑफ महाराष्ट्र की मोबाइल बैंकिंग ऐप बहुत अच्छी है। मैं बहुत लंबे समय से बैंक ऑफ महाराष्ट्र की मोबाइल बैंकिंग को यूज़ कर रहा हूँ और मुझे किसी भी प्रकार की कभी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली, ना ही मेरा फंड कभी इसमें रुका है कि मुझे बैंक जाकर रिक्वेस्ट करनी हो कि मेरा पेमेंट रुक गया है, सामने वाली पार्टी को यह पेमेंट पहुंचा नहीं है, और बहुत इजीली आप लॉगिन हो सकते हैं इसमें। तो मेरा एक्सपीरियंस मोबाइल बैंकिंग को लेकर तो बहुत अच्छा रहा है गाइस। ना ही बैंक ऑफ महाराष्ट्र की मोबाइल बैंकिंग का गाइस मैंने बहुत लंबे समय तक सर्वर डाउन देखा है। मैं करीब चार पाँच साल से बैंक ऑफ महाराष्ट्र को यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद बाद भी मुझे ऐसा ध्यान है कि एक या दो बार ही ऐसा रहा होगा कि सर्वर से रिलेटेड मुझे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी हो गाइस। नहीं तो मुझे सबसे जो अच्छी बात लगती है कि गवर्नमेंट सेक्टर की बैंक होने के बाद भी इजीली लॉगिन हो जाती है, फंड ट्रांसफ़र हो जाता है, कभी भी ऐसा कुछ एरर मुझे शो नहीं करता, ना डे में ना नाइट में, क्योंकि मैं काफ़ी यूज़ करता हूँ बैंक ऑफ महाराष्ट्र को गाइस।
गाइस, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की मोबाइल बैंकिंग का एक जो सबसे बड़ा मुझे डाउन फॉल्स लगता है वो ये है कि किसी भी पर्सन को अगर आप नया ऐड करते हैं, उसको न्यू पर्सन को ऐड करके बेनिफिशली आपको ऐड करना होगा और ऐड करने के बाद आप देन फंड ट्रांसफ़र कर पाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको पूरे फोर आवर्स का वेट करना होगा। फोर आवर्स से पहले आप किसी नए पर्सन को पैसा ट्रांसफ़र ही नहीं कर सकते जिसको आपने अभी तक पहले ऐड नहीं किया हो। जितने लोग पहले ऐड हैं उनको आप ज़रूर पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं गाइस। और इसकी जो कैपेसिटी है, लिमिट है मोबाइल बैंकिंग की, वो सिर्फ पचास हज़ार रुपये है। देन आप पचास हज़ार रुपये से ऊपर का फंड करना फंड ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको फिर इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ करना होगा गाइस, जो कि मुझे एक इसका सबसे बड़ा माइनस पॉइंट लगा है। और अगर आप चाहें तो उसका यूपीआई यूज़ करके भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं गाइस। यूपीआई भी इसका बहुत अच्छा तो नहीं, लेकिन ठीक है। मैंने बहुत ज़्यादा यूपीआई को यूज़ नहीं किया है, इसलिए यूपीआई को लेकर मैं अपने कुछ डिटेल में रिव्यू नहीं दे सकता। गाइस, इस बैंक में जो मुझे एक सबसे अच्छी बात लगती है वो ये लगती है कि अगर आप आईएमपीएस यूज़ करते हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र में मोबाइल बैंकिंग में, तो किसी भी प्रकार का आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे नहीं करना पड़ता। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में आप अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर चेंज करवाते हैं तो बहुत सी बैंक में क्या होता है गाइस कि आपने सडनली बैंक में रिक्वेस्ट दी और आपका मोबाइल नंबर चेंज हो गया, या एटीएम मशीन से डेबिट कार्ड के थ्रू भी आप नंबर चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बैंक ऑफ महाराष्ट्र में नंबर चेंज करवाना चाहते हैं तो जैसे ही सिस्टम पर आपका नंबर अपडेट होगा गाइस, उससे 24 आवर्स मतलब कि पूरा वन वर्किंग डेज आपको वेट करना होगा। अगर आप आज दो बजे दोपहर में बैंक में एप्लीकेशन देते हैं नंबर चेंज करने के लिए और आपकी एप्लीकेशन ढाई तीन बजे के आसपास सर्वर पर अपडेट होती है, तो अगले दिन ढाई से तीन बजे के आसपास ही आपका नंबर चेंज हो पाएगा, क्योंकि 24 घंटे का आपको वेट करना होगा, उसके बाद ही सिस्टम में आपका नया रजिस्टर मोबाइल नंबर अपडेट होगा। यह बात ध्यान रखने की है, नहीं तो आप परेशान हो कि मेरा मोबाइल नंबर अभी तक अपडेट नहीं हुआ, चेंज नहीं हुआ और मैं मोबाइल बैंकिंग यूज़ नहीं कर पा रहा या नेट बैंकिंग यूज़ नहीं कर पा रहा, क्योंकि ये आ, मेरे साथ हो चुका है guys. Guys, bank of Maharashtra की मोबाइल बैंकिंग ऐप में आप जितनी बार भी लॉगिन करेंगे उतनी बार जैसे ही आप लॉगिन करते हैं देन आपके पास एक मैसेज आता है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर कि आप ही ने लॉगिन किया हुआ है क्या, और सपोज अगर आपने लॉगिन नहीं किया हुआ तो उसमें नीचे कस्टमर केयर नंबर भी मेंशन रहता है गाइस कि आप कॉल करके तुरंत मोबाइल बैंकिंग को डीएक्टिवेट करवा सकते हैं या ब्लॉक करवा सकते हैं। साथ ही साथ बैंक ऑफ महाराष्ट्र की गाइस मैसेज अलर्ट फैसिलिटी बहुत अच्छी है। कभी मुझे ऐसा नहीं हुआ कि अकाउंट से पैसे निकले हों या क्रेडिट हुए हों या जमा डेबिट हुए हों गाइस और मुझे मैसेज नहीं मिला, तो मैं इसकी मैसेज अलर्ट की फैसिलिटी से बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। चार्जेस को लेकर अगर बात करें इस बैंक की कि चार्जेस कैसे हैं, तो कुछ भी मेरे अकाउंट से गाइस मैं करीब सात आठ साल से यूज़ कर रहा हूँ इस अकाउंट को, अननेसेसरी चार्जेस कुछ भी नहीं लगे हैं। पाँच साल से बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, अकाउंट मेरा काफ़ी पुराना है। और वैसे मैंने जितना भी नोटिस किया है तो कुछ भी अननेसेसरी चार्जेस नहीं है एटीएम कार्ड के। डेबिट कार्ड के जो भी नॉर्मल एनुअल फीस रहती है गाइस एक सौ सत्तर अठहत्तर रुपये के आसपास, वो मैं ईयरली एनुअली पे करता ही हूँ गाइस, ऑटोमेटिक अकाउंट से माइनस हो जाती है वो। एटीएम की मेरी जो लिमिट है वो आई थिंक ट्वेंटी थाउजेंड या ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कुछ है गाइस, मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि मैंने एटीएम से कभी इतना ज़्यादा अमाउंट विड्रॉल किया ही नहीं, क्योंकि mobile banking, net banking, UPI से मेरा काम हो जाता है गाइस। क्या आपको बैंक ऑफ महाराष्ट्र में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए गाइस? तो महाराष्ट्र बैंक को लेकर मेरा कुछ भी ऐसा बेकार एक्सपीरियंस नहीं है गाइस जिसको लेकर मैं आपको मना करूं कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र में आप अपना अकाउंट ना खुलवाएं। अगर ये ब्रांच आपके घर के पास में है या थोड़ी दूर भी है और आपको लगता है कि एक ऐसी गवर्नमेंट बैंक में आपका अकाउंट होना चाहिए जिसकी मोबाइल बैंकिंग बहुत अच्छी हो, नेट बैंकिंग बेहतर हो एंड यूपीआई का भी यूज़ आप ठीक ठाक करते हो गाइस, तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छी बैंक है। Thanks for watching.